Hello guys, welcome back to my channel. कैसे आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ, अभी समर स्टार्ट हो रहे हैं तो हमारे फेस के लिए मैं cleanup ले आई हूँ, जो कि घर पे हम इजीली cleanup कर सकते हैं और हमको महंगे पार्लर वगैरह जाके कुछ cleanup करवाने की ज़रूरत नहीं है। और हम महिला बहुत सारी ऐसी होती है जिस काम वगैरह कुछ करती नहीं है, बस घर पे रहते हैं, तो उनके पास पैसे वगैरह उतने होते नहीं कि डेली पार्लर में जाए और अपना फेस का cleanup करवाए। इसलिए मैं कुछ घर पे ही जो हमारे प्रोडक्ट्स रहते हैं उससे ही हम अच्छा सा cleanup घर पे कैसे कर पाएंगे वो मैं आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और हम cleanup में ज़्यादातर कुकुम्बर और टमाटो उससे ही लेंगे, क्योंकि अभी समर है तो कुकुम्बर जो है बहुत ही अच्छा कूलिंग देता है, जो कि हमारे बॉडी में खाने के लिए भी अच्छा होता है और हमारे फेस पे हम अप्लाई करते हैं तभी भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव। आप ये भी बोल सकते हैं कुकुम्बर cleanup, तो वो भी आप बोल सकते ही हम और कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जो हम घर पे खाते हैं वही हम आज cleanup में यूज़ करेंगे और आपको ज़्यादा मुश्किल भी नहीं होगी cleanup करने के लिए।
कुकुम्बर को लेके
बहुत ही इजी तरीके से मैं आज आपके साथ cleanup में कैसे करती हूँ घर पे वो आपके साथ शेयर करने वाली। तो कुकुम्बर बहुत ही अच्छा होता है हमारे स्किन के लिए, आप जानते ही हैं। और कुकुम्बर के साथ और भी कुछ इंग्रेडिएंट्स मैंने लिए हैं जो कि हम घर पे ही खाने में भी यूज़ करते हैं, वही हमारे फेस में हम आज अप्लाई करेंगे और नो कॉस्ट होने वाला है और आपको कोई भी पैसे वगैरह पे करके कुछ खरीद के बाहर से लाना नहीं है। जो भी है हम किचन के सामान से ही हम अपना cleanup कर देंगे। तो बिना देर के वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ मैंने एक कुकुम्बर लिया है और एक टमाटो लिया है। कुकुम्बर ऐसा लेना है हमको कि जो अच्छा हो, फ्रेश हो और इसमें इस तरह की रेशे भी हो। और एक टमाटो और एक नींबू भी लिया है मैंने। और कुकुम्बर के हम इस तरह से छिलके निकाल लेंगे ऊपर से और इसको हम एक कटोरी में कट कर लेंगे। तो मैंने छिलके निकाल के इस तरह से दो तीन स्लाइस अलग रखे जो कि हमारे आँखों के ऊपर रखने के लिए। आपको पता ही होगा कि कुकुम्बर हमारी आँखों की पफीनेस दूर करने में हेल्प करता है, तो बहुत ही अच्छा होता है हमारी आँखों के लिए। तो यहाँ मैंने एक जार लिया है, उसमें आधा कुकुम्बर मैंने कट करके ले लिया है और एक टमाटो लिया है जो कि फ्रेश टमाटो मैंने हाफ कट करके इसमें ऐड किया है। तो आप भी इस तरह का ही फ्रेश वाला ही टमाटो लीजिएगा। और यहाँ एक नींबू लिया है, उसके हमको चाहिए पाँच छः ड्रॉप सिर्फ, जो कि हम इस जूसर में बनाएंगे और इस तरह से ऐड कर लेंगे और इसको हम अच्छे से दरदरा सा पीस लेंगे मिक्सर जार में। और यहाँ आप देख सकते हैं मैंने पीस लिया है और एक छन्नी लेके हम इसको छान लेंगे और जो भी जूस होगा वो हमारे cleanup में और जो भी हम आगे बनाने वाले हैं स्क्रबर हो या ये, उसमें हमको काम आएगा। तो इस
तो यहाँ क्लींजर हमारा रेडी हो चुका है और हम फर्स्ट हमारे फेस को इससे ही क्लींज करेंगे। तो ये एक मैंने कॉटन पैड लिया है, आप कॉटन पैड ले सकते हैं या हाथों की सहायता से भी आप फेस पे इसको अप्लाई कर लेना है, जो कि हमारे क्लींजर का काम करेगा और हमारे जो आगे का जो भी प्रोसीजर होगा उसमें ये बहुत ही अच्छा वर्क करने वाला है। तो फर्स्ट हम ये क्लींजिंग कर लेंगे। आपके पास इस तरह का कपड़ा होगा तो भी आप फेस पे अप्लाई कर लेना हल्के हाथों से और इसको हम लगा के पाँच मिनट तक मसाज करके इस तरह से रखेंगे और आपको इसको वॉश करना नहीं है, आपको इसी तरह से इसको रखना है। तक हम स्क्रब बना लेते हैं। तो स्क्रब बनाने के लिए मैंने कटोरी ली है, उसमें हम एक चम्मच और कॉफ़ी यूज़ करेंगे। आपके पास जो भी अवेलेबल कॉफ़ी है वो आप यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें मैंने पीसी वाली जो शक्कर होती है वो ली है और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। और हमने ये जो जूस बनाया है उसका एक ही चम्मच हमको यहाँ लेना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि स्क्रब जो होता है थोड़ा मतलब उतना पतला नहीं होता है और ठीक होता है, तो इसलिए मैंने इस तरह का स्क्रब बना लिया है। तो हमें अपने फेस पे अच्छे से इस तरह से स्क्रब लगा लेना है हल्के हाथों से। मैं यहाँ स्पीड में दिखा रही हूँ, इसलिए आपको सिर्फ हल्के हाथों से इसको अप्लाई कर लेना है। और स्क्रब जो होता है बहुत ही अच्छा होता है। हमारे जो फेस पे कॉफ़ी जो है डेड स्किन होती है उसको लूज़ करने में हेल्प करता है और जो भी ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स है उसको भी रिमूव करने में हेल्प करता है। तो हमको एक वीक में स्क्रब हमारे फेस को ज़रूर करना है और इसको हल्के हाथों से बस मसाज कर लेना है। फिर उसके बाद मैंने यहाँ फेस वॉश करके आया है और हमें फेस वाइप कर लेंगे और आप देख सकते हैं कितना अच्छा ग्लो आपको दिखाई दे रहा होगा सिर्फ स्क्रब करने के बाद। अभी आगे के प्रोसीजर हम देखते हैं। तो अभी हम बनाएंगे फेस पैक। फेस पैक बनाने के लिए मैंने यहाँ बेसन लिया है दो चम्मच और इसमें मैंने एक चम्मच हनी यूज़ करी है और थोड़ी सी हल्दी भी इसमें मैंने यूज़ करी है और एक विटामिन ई की जो कैप्सूल होती है वो भी मैंने यूज़ करी है। सेंसिटिव स्किन वाले भी यूज़ कर सकते हैं, इसको आपको कोई भी हार्म नहीं होगा। जो भी प्रोडक्ट मैंने यूज़ करे बहुत ही अच्छे नेचुरल है, जो कि सारे कोई इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे और इस तरह का पैक बन के रेडी हो गया है और इसको हम फेस पे अप्लाई कर लेंगे हल्के हाथों से। और ये फेस पैक हमको अच्छे से लगा लेना है हमारे फेस पे और इसको हम ट्वेंटी मिनट्स तक रखेंगे या फिफ्टीन मिनट्स के भी हम रखेंगे, क्योंकि ज़्यादा इसको ड्राई नहीं करना है। हल्का जब ड्राई हो जाए इसको हमको वॉश कर लेना है। और ये फेस पैक बहुत ही अच्छा होता है आपके स्किन के लिए, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव देता है। और
समर में इस तरह का पैक आप लगाओगे तो आपके स्किन में जो भी टैन वगैरह वो भी दूर हो जाएगा, इस तरह से cleanup आप करोगे तो। तो बाकी का जो हमने ककड़ी रखा था वो आँखों में रखते हैं। आपको पता ही होगा कि ककड़ी कितना अच्छा आ, होता है, क्योंकि इसमें ककड़ी में छियानवे टक्के वाटर रजिस्टर होता है, जो कि हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है और हमारे स्किन के रिंकल्स वगैरह उसको दूर करने में भी ये हेल्प करती है। और टमाटो आपको पता ही होगा कितना एक्ने वगैरह जो होती है उसको दूर करने में हेल्प करता है, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है हमारे स्किन के ऊपर। और आप को पता होगा लेमन भी हमारे स्किन में कितना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, क्योंकि लेमन खाने में भी यूज़ करते विटामिन सी होता है, जो कि हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है विटामिन सी। तो यहाँ मैंने ककड़ी भी पाँच दस मिनट रखी थी और हम इसको अभी वॉश करके, तो मैंने वॉश करके आ गया है फेस और आप देख सकते हैं कितना अच्छा ग्लो दिखाई देने लगा है। और हम घर के नेचुरल प्रोडक्ट यूज़ करके हमारे स्किन में जो डेड स्किन और एक्ने वगैरह है वो दूर कर सकते हैं। और ये cleanup आप वीक में एक बार तो ज़रूर ट्राई करना, जिससे कि आपको आपके स्किन में इफ़ेक्ट ज़रूर दिखाई देगा। और ये।
तो आज का वीडियो ऐसा था, बहुत ही इजी तरीके से मैंने आपको cleanup कैसे करती हूँ वो दिखाया है। और अच्छा वीडियो लगा तो please like share subscribe to my channel और पूरा वीडियो देखने के लिए thank you. और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और आप ये cleanup ज़रूर ट्राई करना, आप कैसा लगा वो भी मुझे कमेंट करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।